हल्के पतले टूट रहे बालों में बीस दिन लगाएं, बाल इससे हो जाएंगे मोटे, मजबूत, काले, लंबे, घने। जी हाँ दोस्तों, हेलो दोस्तों, मैं हूं सना खान। Welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल sana ayurveda पर। मैं फिर हाजिर हूं आपके सामने एक और न्यू वीडियो लेकर। दोस्तों आज की वीडियो में लेकर आई हूँ ऐसा आयुर्वेदिक टिप्स जो आपके बालों का टूटना करेगा बंद, साथ ही बालों को बनाएगा लंबा, घना, मोटा और काला, साथ ही बालों को करेगा इतना मजबूत कि आप भी रह जाएंगे हैरान। बालों का टूटना स्टार्ट होते ही हमें डर लगता है कि कहीं हम गंजे ना हो जाएं। इसके लिए हम कई महंगे महंगे हेयर प्रोडक्ट या ऑयल यूज़ करते हैं, लेकिन दोस्तों आज मैं जो आयुर्वेदिक टिप्स लेकर आई हूं वो आपको बीस दिन के अंदर ही बालों को टूटना बंद करेगी, साथ ही बालों को फिर से बनाएगी मोटा, लंबा, घना और काला। इसे कैसे बनाना है, इसका यूज़ आपको कैसे करना है, ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना होगा, क्योंकि दोस्तों आधी अधूरी जानकारी फ़ायदेमंद नहीं हो सकती। तो दोस्तों आगे की वीडियो को देखने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के जस्ट बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पर मिल सके। दोस्तों इस आयुर्वेदिक जादुई ऑयल को बनाने के लिए आपको सबसे पहले जो चीज़ लेनी है वो है कलौंजी। यहाँ पे मैं कलौंजी का यूज़ इसलिए कर रही हूँ क्योंकि कलौंजी में एंटीवायरल और एंटी माइक्रोबियल गुण डैंड्रफ को दूर करते हैं, स्कैल्प को क्लियर करते हैं, बालों को मजबूत बनाते हैं। कलौंजी गंजे सर पर भी दोबारा बाल उगाने में आपकी मदद करती है। इसके इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ फास्ट होती है, बाल बहुत तेज़ी से लंबे होते हैं, साथ ही इससे बाल काले और घने भी होते हैं और ये बालों को इतना मजबूत कर देती है कि आपका हेयर फॉल बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। साथ ही एलोपीसिया जैसी बीमारी में जिसमें इंसान जगह जगह से गंजा होने लगता है, उसकी बॉडी के सारे बाल जाने लगते हैं, उसमें भी कलौंजी काफ़ी फ़ायदेमंद मानी जाती है। और मैं यहाँ पे कलौंजी वन टेबलस्पून यानी एक चम्मच यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद जो सेकंड चीज़ आपको लेनी है वो है methi Dana. मैं यहाँ पे मेथी दाने का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मेथी दाने में पोटेशियम, कैल्शियम, प्रोटीन होता है जो बालों को पोषण देता है, जिससे पतले बाल भी मोटे होने लगते हैं, साथ ही बालों का टूटना बंद होता है। मेथी भी बालों से रूसी को ख़त्म करके पतले बालों को मोटा, घना, लंबा बनाती है और बालों को बेहद लंबा करने में आपकी हेल्प करती है। और यहाँ पे भी मैं मेथी को वन टेबलस्पून यानी एक चम्मच ही ले रही हूँ।
उसके बाद जो सेकंड चीज़ जो आपको लेनी है यानी तीसरी, वो होगा करी पत्ता। यहाँ पे मैं करी पत्ते का यूज़ कर रही हूँ। करी पत्ते में प्रोटीन, विटामिन्स और बीटा कैरोटीन पोषण तत्व होते हैं जो बालों को मजबूत बनाते हैं और बालों को लंबा घना करने में आपकी हेल्प करते हैं। साथ ही इसके यूज़ से आपके बाल शाइनी होते हैं और बाल काफ़ी खूबसूरत नज़र आते हैं। करी पत्ता भी मैं यहाँ पे वन टेबलस्पून यानी एक चम्मच यूज़ कर रही हूँ। अब आपको इन सब चीज़ों को एक पानी में डाल के बॉईल करना है। तो मैं इसे पानी में डाल देती हूँ, फिर इसे उबालना है। उबालने के बाद हमें फिर ये ऑयल बनाना है। तो हम देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। उसके लिए आपको यहाँ पे लेना है खाली बर्तन जिसके अंदर हम इसे उबालने वाले हैं। तो ये जो भी चीज़ें हैं मैं सारी इसमें डाल देती हूँ। फिर उसके बाद आपको लेना है पानी। यहाँ पे आपको एक गिलास पानी का ही यूज़ करना है। तो मैं एक गिलास पानी इसमें डाल देती हूँ। एक गिलास पानी डालने के बाद आपको इसे गैस पे रखना है और इसे गर्म करना है यानी इसे बॉईल करना है। तो मैं इसे गैस पे रख देती हूँ। शुरू में आपको इसे गैस पर रखना है और फुल गैस पे आपको रखना है जब तक इसमें एक खोल नहीं आ जाती, जब तक आप इसे गैस पे रखें। जैसे ही इसमें खोल आएगी तो आपको क्या करना है, गैस को बिल्कुल लो कर देना है। लो करने के बाद आपको इसे मीडियम गैस पर ही यानी लो गैस पर ही पकने देना है। पाँच मिनट तक पकने दें। ये एक गिलास पानी आपका हाफ हो जाना चाहिए। देखिए आप देख रहे हैं साइड में देखिए बबल्स आने लगे हैं, यानी इसका खोल आना स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों कुछ देर बाद ही आप देखेंगे इसमें खोल आ चुकी है। खोल आने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको इसे मीडियम गैस पर पकने के लिए रखे रहने देना है। तो हम इसे रखे देने देते हैं ऐसे ही। तो दोस्तों कुछ देर बाद आप देखेंगे पाँच मिनट बाद ही एक गिलास पानी आपका हाफ गिलास रह जाएगा। फिर ये बिल्कुल रेडी है। फिर आपको क्या करना है, आपको इसे एक कटोरी में छान लेना है। तो मैं इसे छान के निकाल लेती हूँ। जितना आपको यूज़ करना है आप उतना निकाल लें और बाकी जो एक्स्ट्रा पानी है आप उसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये जो पानी है अब आपको क्या करना है, इस ऑयल ये बिल्कुल रेडी नहीं है क्योंकि ये तो खाली पानी है और हम यहाँ पे ऑयल बनाने वाले हैं। तो अब आपको क्या करना है, आपको इसमें डालना है ऑयल। तो जो ऑयल आपको इसमें डालना है वो मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। जैतून का तेल। यहाँ पे मैं जैतून का तेल इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि जैतून का तेल आपके बालों की ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में विटामिन ई होता है और विटामिन ई आपके hair growth को फास्ट करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे मैं जैतून का तेल वन टेबलस्पून यानी एक चम्मच ऐड कर रही हूँ। उसके बाद आपको लेना है ये ऑयल जो हमने बनाया था, इसकी रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। इसका लिंक आपको ऊपर कोने में मिल जाएगा। इस ऑयल को भी आपको यहाँ पे वन टेबलस्पून डालना है। ये आपकी hair growth के लिए कितना अच्छा है इसकी मैं तारीफ़ इसकी वीडियो में कर चुकी हूँ जब मैंने इसे बनाया था, आप जाके उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिर्फ ऑयल डालना है। जो लहसुन की कलियाँ इसमें आ गई हैं उसे आप साइड में निकाल लीजिए।
अब ये दो चम्मच ऑयल हम इसमें डाल चुके हैं। अब आपको इसे मिक्स कर लेना है ताकि ये पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए और ये बिल्कुल ऑयल रेडी हो जाए हमारे बालों में लगने के लिए, हमारे बालों को लंबा घना बनाने के लिए, बालों को मजबूत करने के लिए, बालों को काला मोटा बनाने के लिए। तो इस ऑयल को मिक्स कर लीजिए इस पानी में। देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब ये बिल्कुल रेडी है यूज़ करने के लिए। अब आपको इसका यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस ऑयल को अपने स्कैल्प पर मसाज करनी है उंगलियों की मदद से। उंगलियों की मदद से आपको हल्के हाथों से पाँच मिनट मसाज करनी है। पाँच मिनट मसाज करने के बाद क्या होगा, ये ऑयल जो है वो आपके स्कैल्प में अच्छे से समा जाएगा और इसका रिजल्ट आपको काफ़ी बेहतरीन मिलेगा। इससे बहुत ही जल्दी आपके बाल लंबे, घने, मोटे होते हैं, काले होते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव और सिंपल सी रेमेडी है दोस्तों। इसे बनाइएगा ज़रूर और इसका होनेस्ट रिव्यू मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। जो भी आपका होनेस्ट रिव्यू हो वो ज़रूर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। तो आपको वीडियो आज की कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब मैं आपसे कहना चाहूँगी आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही आप मुझे व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी नंबर आपको डिस्क्रिप्शन और स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो दोस्तों अब मैं चलती हूँ, मेरा होता है जाने का वक्त। तो जब तक अपना ख्याल रखिए और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। तो जब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।